प्रेम से बोलिए श्रीमद् भागवत महापुराण की जय। आज से आप भागवत कथा के दसवें स्कंद का रसपान करेंगे और आज आप रसपान करने वाले हैं पहले अध्याय का। राजा परीक्षित ने पूछा, हे भगवान, आपने चंद्रवंश और सूर्यवंश के विस्तार और दोनों वंशों के राजाओं का अत्यंत अद्भुत चरित्र वर्णन किया। भगवान के परम प्रेमी हे मुनिवर, आपने स्वभाव से ही धर्म प्रेमी यदुवंश का भी विशद वर्णन किया। अब कृपा करके उसी वंश में अपने अंश श्री बलराम जी के साथ अवतरित हुए भगवान कृष्ण के परम पवित्र चरित्र भी हमें सुनाइए। भगवान श्री कृष्ण जो कि समस्त प्राणियों के जीवनदाता और सर्वात्मा हैं, उन्होंने यदुवंश में अवतार लेकर जो जो लीलाएं की उनका विस्तार से हम लोगों को श्रवण कराइए। जिनकी तृष्णा की प्यास सदा के लिए बुझ चुकी है, वे जीवन मुक्त महापुरुष जिसका पूर्ण प्रेम से अतृप्त रहकर गान किया करते हैं और जो भव रोग का रामबाण औषधि है तथा विषयी लोगों के लिए भी उनके कान और मन को परम सुख देने वाला है। भगवान के ऐसे सुंदर सुखद रसीले गुणानुवाद से पशुघाती अथवा आत्मघाती मनुष्य के अलावा और ऐसा कौन है जो विमुख हो जाए और उनसे भक्ति ना करे, उनसे प्रेम ना करे। श्री कृष्ण तो मेरे कुलदेव ही हैं। जब कुरुक्षेत्र में महाभारत युद्ध हो रहा था और देवताओं को भी जीत लेने वाले भीष्म पितामह आदि अतिथियों से मेरे दादा पांडवों का युद्ध हो रहा था, उस समय कौरवों की सेना उनके लिए अपार समुद्र के समान थी, जिसमें भीष्म आदि वीर बड़े बड़े मच्छों को भी निगल जाने वाले तिमिंगल मच्छों की तरह भय उत्पन्न कर रहे थे। परंतु मेरे स्वनाम धन्य पितामह भगवान कृष्ण के चरण कमलों की नौका का सहारा लेकर उस समुद्र को अनायास ही पार कर गए, ठीक वैसे ही जैसे कोई मार्ग में चलता हुआ स्वभाव से ही बछड़े के खुर का गड्ढा पार कर जाए। महाराज, मेरा यह शरीर जो आपके सामने है और जो कौरव और पांडव दोनों ही वंशों का एकमात्र सहारा था, अश्वत्थामा के ब्रह्मास्त्र से जल चुका था। उस समय मेरी माता जब भगवान की शरण में गई, तब उन्होंने हाथ में चक्र लेकर मेरी माता के गर्भ में प्रवेश किया और मेरी रक्षा की। केवल मेरी ही बात नहीं, वे तो समस्त शरीरधारियों के भीतर आत्मा रूप से रहकर अमृत तत्व का दान कर रहे हैं और बाहर काल रूप से रहकर मृत्यु का। श्री सूत जी कहते हैं, हे शौनक जी, भगवान के प्रेमियों में अग्रगण्य और सर्वज्ञ श्री शुकदेव जी महाराज ने परीक्षित का ऐसा प्रश्न सुनकर, जो कि संतों की सभा में भगवान की लीला के वर्णन का कारण हुआ करता है, उनका अभिनंदन किया और भगवान श्री कृष्ण की उन लीलाओं का वर्णन आरंभ कर दिया जो समस्त कलिमलों को सदा के लिए धो डालती हैं।
श्री शुकदेव जी कहते हैं, हे परीक्षित, उस समय लाखों दैत्यों के दल ने घमंडी राजाओं का रूप धारण कर अपने भारी भार से पृथ्वी को आक्रांत कर रखा था, दुखी कर रखा था। उससे मुक्ति पाने के लिए वह ब्रह्मा जी की शरण में गई। पृथ्वी ने उस समय गऊ का रूप धारण कर रखा था। उसके नेत्रों से आंसू बह बहकर मुंह पर आ रहे थे। उसका मन तो दुखी था ही, शरीर भी बहुत कमजोर हो गया था और वह बड़े करुण स्वर से रंभा रही थी। ब्रह्मा जी के पास जाकर उसने उन्हें अपनी पूरी दुख व्यथा कह सुनाई। ब्रह्मा जी ने बड़ी सहानुभूति के साथ उसकी दुख गाथा सुनी। उसके बाद वे भगवान शंकर, स्वर्ग के अन्यान्य प्रमुख देवता और गाय के रूप में आई हुई पृथ्वी को अपने साथ लेकर क्षीर सागर के तट पर गए। भगवान देवताओं के भी आराध्य देव हैं। वे अपने भक्तों की सारी इच्छाएं पूर्ण करते हैं, उनके सारे दुखों को नष्ट कर देते हैं। वे ही जगत के एकमात्र स्वामी हैं। क्षीर सागर के तट पर पहुंचकर ब्रह्मादि देवताओं ने पुरुष सूक्त के द्वारा उन्हीं परम पुरुष सर्वंतर्यामी प्रभु की स्तुति की। स्तुति करते करते ब्रह्मा जी समाधिस्थ हो गए। उन्होंने समाधि अवस्था में आकाशवाणी सुनी। उसके बाद जगत के निर्माणकर्ता ब्रह्मा जी ने देवताओं से कहा, हे देवताओं, मैंने भगवान की वाणी सुनी है। आप सभी उसे मेरे द्वारा अभी सुन लो और फिर वैसा ही करो। उसके पालन में बिल्कुल भी देर नहीं होनी चाहिए। भगवान को पृथ्वी के कष्ट का पहले से ही पता है। वे ईश्वरों के भी ईश्वर हैं, इसलिए अपनी काल शक्ति के द्वारा पृथ्वी का भार दूर करते हुए वे जब तक पृथ्वी पर लीला करें तब तक आप सब भी अपने अपने अंशों के साथ यदुकुल में जन्म लेकर उनकी लीला में सहयोग प्रदान करो। वसुदेव जी के घर स्वयं पुरुषोत्तम भगवान प्रकट होंगे। उनकी और उनकी प्रियतमा श्री राधा की सेवा के लिए देवांगनाएं जन्म ग्रहण करें। स्वयं प्रकाश भगवान शेष भी, जो भगवान की कला होने के कारण अनंत हैं, अनंत का अंश भी अनंत ही होता है और जिनके सहस्त्र मुख हैं, भगवान के प्रिय कार्य करने के लिए उनसे पहले ही उनके बड़े भाई के रूप में अवतार ग्रहण करें। भगवान की वह ऐश्वर्यशालिनी योग माया भी, जिसने सारे जगत को मोहित कर रखा है, उनकी आज्ञा से उनकी लीला के कार्य संपन्न करने के लिए अंश रूप से अवतार ग्रहण करेंगी। श्री शुकदेव जी कहते हैं, हे परीक्षित, प्रजापतियों के स्वामी भगवान ब्रह्मा जी ने देवताओं को इस प्रकार आज्ञा दी और पृथ्वी को समझा बुझाकर ढांढस बताया। इसके बाद वे अपने परम धाम को चले गए। प्राचीन काल में यदुवंशी राजा थे शूरसेन। वे मथुरापुरी में रहकर माथुर मंडल और शूरसेन मंडल का राज्य शासन किया करते थे। उसी समय से मथुरा ही समस्त यदुवंशी नरपतियों की राजधानी हो गई थी। भगवान श्री हरि सदा ही वहां विराजमान रहते थे।
एक बार मथुरा में शूर के पुत्र वसुदेव जी विवाह करके अपनी पत्नी देवकी के साथ घर जाने के लिए रथ पर सवार हुए। उग्रसेन का पुत्र था कंस। उसने अपनी चचेरी बहन देवकी को प्रसन्न करने के लिए उसके रथ के घोड़ों की रास पकड़ ली। वह स्वयं ही रथ हाँकने लगा। यद्यपि उसके साथ सैकड़ों सोने के बने हुए रथ भी चल रहे थे। देवकी के पिता थे देवक। अपनी पुत्री पर उनका बड़ा प्रेम था। अपनी कन्या को विदा करते समय उन्होंने उसे सोने के हारों से अलंकृत 400 हाथी, 15,000 घोड़े, 1800 रथ और सुंदर सुंदर वस्त्र आभूषणों से विभूषित 200 सुकुमारी दासियां भी उपहार में दी। विदाई के समय वर वधु के मंगल के लिए एक ही साथ शंख, तुरही, मृदंग और दुंदुभियां बजने लगी। मार्ग में जिस समय घोड़ों की रास पकड़कर वह कंस रथ हाँक रहा था, ठीक उसी समय आकाशवाणी हुई कि अरे मूर्ख, जिसको तू रथ में बिठाकर लिए जा रहा है उसी की आठवें गर्भ की संतान तुझे मार डालेगी। कंस बड़ा पापी था, उसकी दुष्टता की कोई सीमा नहीं थी और वह भोजवंश का कलंक तो था ही। आकाशवाणी सुनते ही झट उसने तलवार खींच ली और अपनी बहन की चोटी पकड़कर उसका वध करने के लिए, उसे मारने के लिए तैयार हो गया। वह अत्यंत क्रूर तो था ही, पाप कर्म करते करते निर्लज्ज भी हो गया था। उसको ये सब करते देखकर महात्मा वसुदेव जी उसको शांत करते हुए बोले कि हे राजकुमार, आप भोजवंश के होनहार वंशधर और अपने कुल की कीर्ति बढ़ाने वाले हैं। बड़े बड़े शूरवीर भी आपके गुणों की प्रशंसा करते हैं। इधर ये एक तो स्त्री, दूसरे आपकी बहन और तीसरे ये विवाह का शुभ अवसर है। ऐसी स्थिति में भला आप इसे कैसे मार सकते हैं? वीरवर, जो जन्म लेते हैं उनके शरीर के साथ ही मृत्यु भी पैदा होती है। आज हो या सौ वर्षों के बाद, जो प्राणी है उसकी मृत्यु अवश्य होगी। जब शरीर का अंत हो जाता है तब जीव अपने कर्म के अनुसार दूसरे शरीर को ग्रहण करके अपने पहले शरीर को छोड़ देता है। उसे विवश होकर ऐसा करना पड़ता है। जैसे चलते समय मनुष्य अपना एक पैर जमाकर ही दूसरा पैर उठाया करता है और जैसे जोंक किसी अगले तिनके को पकड़ लेती है तब पहले के पकड़े हुए तिनके को छोड़ती है, ठीक वैसे ही मनुष्य भी अपने कर्म के अनुसार किसी शरीर को प्राप्त करने के बाद ही इस पहले शरीर को छोड़ा करता है। कंस, ये आपकी छोटी बहन अभी बच्ची और बहुत दीन है, ये तो आपकी पुत्री के समान है और इस पर अभी अभी इसका विवाह हुआ है। विवाह के मंगल चिन्ह भी इसके शरीर से अभी नहीं उतरे हैं। ऐसी दशा में आप जैसे दीन वत्सल पुरुष को इस बेचारी का वध करना बिल्कुल भी उचित नहीं है। श्री शुकदेव जी कहते हैं, हे परीक्षित, इस प्रकार वसुदेव जी ने प्रशंसा आदि साम नीति और भय आदि भेद नीति से कंस को बहुत समझाया, परंतु वह तो बहुत क्रूर था और राक्षसों का अनुयायी हो रहा था, इसलिए उसने अपने घोर संकल्प को नहीं छोड़ा।
वसुदेव जी ने कंस का हठ देखकर ये विचार किया कि किसी प्रकार ये समय तो टाल ही देना चाहिए। तब वे इस निश्चय पर पहुंचे कि बुद्धिमान पुरुष को जहां तक उसकी बुद्धि और बल साथ दे मृत्यु को टालने का प्रयास करना चाहिए, और अगर प्रयास करने पर भी वह ना टल सके तो फिर प्रयास करने वाले का कोई दोष भी नहीं होता। इसलिए मृत्यु रूप कंस को अपने पुत्र दे देने की प्रतिज्ञा करके मैं इस दीन देवकी को बचा लूं। अगर मेरे पुत्र होंगे और तब तक ये कंस स्वयं नहीं मर जाएगा तब क्या होगा? संभव है उल्टा ही हो, मेरा पुत्र ही इसे मार डाले, क्योंकि विधाता के विधान का पार पाना तो बड़ा कठिन है। मृत्यु सामने आकर भी टल जाती है और टली हुई भी लौट आती है। जिस समय वन में आग लगती है उस समय कौन सी लकड़ी जले और कौन सी ना जले, दूर की जल जाए और बिल्कुल अग्नि के पास की बची रहे, इन सब बातों में अदृष्ट के सिवा और कोई कारण नहीं होता। तब वसुदेव जी ने बहुत विचार कर कंस से कहा कि सौम्य, आपको देवकी से तो कोई भय है ही नहीं, जैसा कि आकाशवाणी ने कहा है भय है उसके पुत्रों से, सो इसके पुत्र मैं आपको लाकर खुद सौंप दूंगा। श्री शुकदेव जी कहते हैं, हे परीक्षित, कंस जानता था कि वसुदेव जी के वचन झूठे नहीं होते और इन्होंने जो कुछ कहा है वह युक्ति संगत भी है, इसलिए उसने अपनी बहन देवकी को मारने का विचार छोड़ दिया, जिस पर वसुदेव जी बड़े प्रसन्न हुए और उसकी प्रशंसा करते हुए अपने घर चले आए। देवकी बड़ी सती साध्वी थी, सारे देवता उसके शरीर में निवास करते थे। समय आने पर देवकी के गर्भ से प्रतिवर्ष एक एक करके आठ पुत्र और एक कन्या उत्पन्न हुई। पहले पुत्र का नाम था कीर्तिमान। वसुदेव जी ने उसे लाकर कंस को दे दिया। ऐसा करते समय उन्हें कष्ट तो बहुत हुआ, क्योंकि कोई भी पिता भला अपने ही हाथ से अपने ही पुत्र को मरवाने के लिए किसी दूसरे को कैसे सौंप सकता है। परंतु इस कष्ट से भी बढ़कर उन्हें कष्ट इस बात का था कि कहीं मेरे वचन झूठे ना हो जाएं। हे परीक्षित, सत्यसंध पुरुष बड़े से बड़ा कष्ट भी सहन कर लेते हैं, ज्ञानियों को किसी बात की अपेक्षा नहीं होती। इस प्रकार जब कंस ने देखा कि वसुदेव जी का अपने पुत्र के जीवन और मृत्यु में एक समान भाव है और वे सत्य में पूर्ण निष्ठावान भी हैं, अपनी बात की लाज भी रखते हैं, अपना वचन भी निभा रहे हैं, तब वह बहुत प्रसन्न हुआ और उनसे हंसकर बोला कि वसुदेव जी, आप इस नन्हे से सुकुमार बालक को ले जाइए, इससे मुझे कोई भय नहीं, क्योंकि आकाशवाणी ने तो ऐसा ही कहा था कि देवकी के आठवें गर्भ से उत्पन्न संतान के द्वारा मेरी मृत्यु होगी। वसुदेव जी ने कहा ठीक है, और उस बालक को लेकर वे लौट आए। परंतु उन्हें मालूम था कि कंस बड़ा दुष्ट है और उसका मन उसके हाथ में है ही नहीं, वो किसी भी क्षण बदल सकता है और अपनी बात भी टाल सकता है, इसलिए उन्होंने उसकी किसी बात पर विश्वास नहीं किया। परीक्षित, इधर भगवान नारद कंस के पास आए और उससे बोले कि कंस, ब्रिज में रहने वाले नंद आदि गोप, उनकी पत्नियां, वसुदेव, देवकी, नंद और वसुदेव दोनों के सजाती बंधु बांधव और सगे संबंधी सबके सब देवता हैं जो इस समय तुम्हारी सेवा कर रहे हैं, वे भी देवता ही हैं। उन्होंने ये भी बतलाया कि दैत्यों के कारण पृथ्वी का भार बढ़ गया है कंस, इसलिए देवताओं की ओर से अब उनके वध की तैयारी की जा रही है। जब देवर्षि नारद कंस से ऐसा कहकर चले गए, तब कंस को यह निश्चय हो गया कि यदुवंशी देवता हैं और देवकी के गर्भ से ही विष्णु भगवान मुझे मारने के लिए पैदा होने वाले हैं। इसलिए उसने देवकी और वसुदेव को हथकड़ी बेड़ी से जकड़कर कैद में डलवा दिया और फिर उन दोनों से जो जो पुत्र होते गए वह उन्हें मारता गया। उसे हर बार ये शंका बनी रहती कि कहीं श्री हरि ही उस बालक के रूप में ना आ गए हों। हे परीक्षित, पृथ्वी में ये बात प्रायः देखी जाती है कि अपने ही प्राणों का पोषण करने वाले लोभी राजा अपने स्वार्थ के लिए अपने माता पिता, अपने भाई बंधु और अपने अन्य हितैषी इष्ट मित्रों की भी हत्या कर डालते हैं। क्योंकि कंस ये भी जानता था कि मैं पहले काल नेमी असुर था और श्री विष्णु ने ही मुझे मार डाला था, इसलिए उसने यदुवंशियों से घोर विरोध ठान लिया। कंस बड़ा बलवान था। उसने यदु, भोज और अंधक वंश के अधिनायक अपने पिता उग्रसेन को भी कैद कर लिया और शूरसेन देश का राज अब वह स्वयं करने लगा। हरे कृष्णा। आज का अध्याय समाप्त। उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी।